नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel UP ganit में और मैं संजीव कुमार। मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं क्लास टेंथ प्रश्नावली 4.1 का पहले का पांचवा प्रश्न। बच्चों मेरे पास जो प्रश्न दिया है, जांच कीजिए कि क्या निम्न द्विघात बहुपद समीकरण है। मेरे पास ये संख्याएं जो दी हैं, मुझे जांच करके बताना है कि ये द्विघात बहुपद समीकरण है नहीं है। दोस्तों अगर हम क्लास टेंथ के स्टूडेंट हैं, इस बार कक्षा दस में पढ़ाई कर रहे हैं, तो यार इस वीडियो को आपको पूरा वॉच करना है क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। बच्चों सबसे पहले मुझे क्या कर देना है, यहाँ पर ये संख्याएं दी हैं दो एक्स माइनस वन इंटू, यहाँ बीच में जब कोई चिन्ह लगा तो इंटू होता है एक्स माइनस थ्री, तो पहले टू एक्स माइनस वन की मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स माइनस थ्री से। इसी तरीके से एक्स प्लस पाँच की मल्टीप्लाई कर देंगे एक्स माइनस वन से। दोस्तों गुणा कैसे करते हैं बिल्कुल आप लोगों को ध्यान से समझना है। देखिए इस ब्रैकेट के अंदर कितनी संख्या हैं, कितने पद हैं, दो पद हैं। पहला पद हमारे ये टू एक्स है, दूसरा पद हमारा वन दिया है। तो हम क्या करेंगे, इस दो एक्स की मल्टीप्लाई कर देंगे इस दूसरे वाले ब्रैकेट की संख्याओं के साथ में। तो पहले हम क्या करेंगे, दो एक्स ऐसे लिख देंगे, बिल्कुल ध्यान से आपको समझना है, दो एक्स ऐसे लिख देंगे और इसके साथ में एक्स माइनस तीन के साथ में, ठीक है। अब इसी तरीके से जो हमारे पहले ब्रैकेट में पहला नंबर था उसकी मल्टीप्लाई हमने दोनों संख्याओं के साथ कर दी। इसी तरीके से जो हमारा दूसरा पहले ब्रैकेट में दूसरी संख्या है उसकी भी मल्टीप्लाई हम कर देंगे इसी संख्या के साथ, ठीक है। बराबर लगा दिया। सेम काम इसमें भी करना, ये हमारा फर्स्ट हुआ, ये सेकंड है। तो इस वन की गुणा, मतलब जो पहला वाला पद है इसकी गुणा कर देंगे x माइनस वन से, ब्रैकेट को बंद। अगली संख्या हमारी है प्लस का पाँच, इसकी भी मल्टीप्लाई कर देंगे इस दूसरे वाले ब्रैकेट की संख्याओं के साथ में। अब बच्चों क्या करेंगे, इस दो एक्स की मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के अंदर जो संख्या दी उनके साथ हम करेंगे। तो दो एक्स की मल्टीप्लाई एक्स से करेंगे, बिल्कुल ध्यान से आपको समझना है। ये हमारा दो एक्स था, गुणा कर देंगे, जब ब्रैकेट खोलेंगे तो गुणा आएगी, इसकी गुणा करें एक्स से। तो बच्चों हमेशा याद रखना, गिनती की गुणा गिनती से कर लिया करो। तो इसमें गिनती दो है तो बाकी कोई गिनती है नहीं तो हम दो ही लिखेंगे। पहले तो हम गिनती की गुणा कर लेंगे, इसके बाद में जो ए बी सी डी के अक्षर हैं उनकी मल्टीप्लाई करेंगे, उनकी गुणा करेंगे। ये अगर ए बी सी डी के अक्षर एक जैसे, देखिए यहाँ भी एक्स दिया है, यहाँ भी एक्स दिया है और मुझे गुणा करना है। अगर ए बी सी डी के अक्षर की आप गुणा कर रहे हैं, अगर वो एक जैसे हैं तो उसे मुझे लिख लेना है एक बार। अब इसकी पावर जोड़ देंगे, इसकी पावर बच्चों कुछ नहीं होती तो वन होती, वन लिखी नहीं जाती है। जब कोई भी पावर ना दी तो वन है और उस संख्या को एक बार लिख देंगे। कब? जब ए बी सी डी के अक्षर एक जैसे हों तब उसे एक बार लिख देंगे और पावर को जोड़ देंगे। तो एक एक कितना हो जाएगा, दो, ठीक है। तो जो इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा भैया, दो एक्स स्क्वायर हो जाएगा।
अगला हमारा फिर है टू एक्स की गुणा माइनस तीन से कर देंगे, ठीक है। इस दो एक्स को जब हम गुणा करेंगे माइनस तीन से तो हमारा गुणा कितना आएगा, तो पहले गिनती की गुणा गिनती से कर लिया करो दोस्तों। गिनती की गुणा गिनती से करेंगे, दो तिया कितना होता है, छः होता है, और ए बी सी डी का अक्षर बाकी एक्स ही अकेला है तो एक्स लिख देंगे। ये हमारा माइनस है, ये प्लस चिन्ह अगर डिफरेंस है तो शुरू में हम माइनस लगा लेंगे, तो माइनस का बच्चों कितना आया, छः एक्स आ गया। इसी तरीके से वन की गुणा एक्स से करेंगे तो हमारा वन एक्स आ जाएगा। वन लिखा नहीं जाता, वन एक ऐसी संख्या होती है जिसको जिस संख्या से गुणा करेंगे वही, मतलब ये वन हमारा था, ये वन की गुणा हम एक्स से करेंगे, वन की गुणा एक्स से करेंगे, और वन एक ऐसा नंबर होता है जिसको जिस संख्या से गुणा करेंगे वही संख्या आ जाएगी। तो हमने ये वन की गुणा एक्स से की तो एक्स ही आएगा। अब चिन्ह की गुणा कर लेंगे, प्लस माइनस माइनस, तो हम माइनस लगा देंगे, तो यहाँ भी हमने माइनस लगा दिया। अब ये माइनस है, इसके अंदर भी माइनस है, तो माइनस ए की गुणा माइनस तीन से करेंगे तो हमारा भैया माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। शुरू में प्लस नहीं लिखते हैं, और तीन एक कम तीन, ठीक है, ये शुरू में नहीं लिखते, अगर यहाँ होता प्लस तो नहीं लगाते, बीच में है तो हमने यहाँ तीन लिख दिया प्लस का, ठीक है। अब बच्चों दो एक्स स्क्वायर, स्क्वायर वाला कोई अगर पद होता तो अब वो आपस में जोड़ ही लेते या तो घटा लेते, तो दो एक्स स्क्वायर हम, लेकिन अभी इधर मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी इसी तरीके से। ये हमारा एक्स दिया है, फिर एक्स की गुणा एक्स से कर देंगे तो बच्चों एक्स की गुणा जब एक्स से करेंगे, ए बी सी डी का अक्षर कैसा है, एक जैसा है, तो एक बार लिखो, पावर जुड़ जाएंगी, कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इसी एक्स की गुणा हम वन से करेंगे, ये हमारा माइनस, ये हमारा plus, plus minus minus x हो जाएगा, ठीक है। प्लस पाँच की गुणा एक्स से कर देंगे, गिनती की गुणा जब ए बी सी डी से करेंगे, गिनती पहले लिख लिया करो, ए बी सी डी का अक्षर बाद में, तुम्हारा पाँच एक्स हो जाएगा। माइनस लगाएंगे, प्लस माइनस माइनस, पाँच एक कम पाँच हो जाएगा। दो एक्स स्क्वायर सेम ऐसे ही लिखेंगे, ठीक है। जिसकी पावर सेम होती है वो आपस में जुड़ सकते हैं, वो भी आपस में घट ही सकते हैं। देखिए चिन्ह के अनुसार ये दो एक्स स्क्वायर, स्क्वायर वाला अगर कोई यहाँ होता तो उसको आपस में हम जोड़ भी सकते थे या घटा सकते हैं, चिन्ह के अनुसार नहीं है, दो एक्स स्क्वायर सेम ऐसे लिख देंगे। यहाँ पर एक्स की पावर कुछ नहीं तो वन है, इसमें भी एक्स की पावर कुछ नहीं तो वन है, पावर सेम है तो आपस में जुड़ जाएंगे, क्यों चिन्ह है सेम, तो माइनस माइनस हमारा प्लस होता जुड़ जाएगा, छः में एक जुड़ेंगे, ये छः एक्स है, यहाँ इसके आगे कुछ नहीं तो वन होता है, ये वन एक्स छः में एक एक्स जुड़ जाएगा तो हमारा सात एक्स हो जाएगा, प्लस तीन बराबर लगा देंगे। एक्स स्क्वायर वाला इधर कुछ है नहीं तो सेम ऐसे लिखेंगे। ए भी हमारा एक्स की पावर वन है, ए भी एक्स की पावर वन है, चिन्ह है अलग अलग, जब अलग अलग होते हैं तो भैया चिन्ह आपस में घट जाता है, तो हम पाँच में से एक जाएगा तो चार बचेगा, चार एक्स संख्या बड़ी कौन सी है, पाँच, ये हमारा है बड़ी संख्या जो है उसी का हम चिन्ह उसके आगे लगा देंगे, माइनस का पाँच हो जाएगा। अब सारी संख्याओं को पक्षांतर कर लाएंगे, दो एक्स स्क्वायर इधर था ठीक है, स्क्वायर को इधर लाएंगे तो ये हमारा माइनस में हो जाएगा। यहाँ सात एक्स पहले से ही था, इस चार को इधर लाएंगे तो बच्चों का में हो जाएगा माइनस में, प्लस तीन था इधर, ये पाँच इधर आएगा तो हमारा बच्चों प्लस का हो जाएगा। इधर कुछ नहीं बचा, इन सारी संख्याओं को हम इधर पक्षांतर कर लाए। दो एक्स स्क्वायर, ये एक्स स्क्वायर, अगर पावर सेम है तो आपस में घट जाएंगे, क्योंकि ये हमारा प्लस का है, ये हमारा माइनस का है। दो एक्स स्क्वायर में से एक एक्स स्क्वायर चला जाएगा तो एक एक्स स्क्वायर बचेगा, लेकिन एक शुरू में नहीं लिखा जाता है, यहाँ एक बचेगा लेकिन एक हम नहीं लिखते हैं। ये हमारा सात एक्स माइनस का है, ये भी हमारा चार एक्स माइनस का है, तो जुड़ जाएगा। सात और चार ग्यारह एक्स हो जाएंगे, पाँच और तीन हमारे बच्चों कितने हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, बराबर जीरो। अब आपको बताना है कि ये मेरे पास जो समीकरण आया है ये द्विघात बहुपद है कि नहीं है। दोस्तों मुझे क्या करना है, इसमें चर क्या दिया है, चर क्या है भैया, इसमें चर दिया है एक्स, और एक्स की हमें पावर देखनी है, एक्स की घात देखनी है, कितनी है एक्स की घात, इसमें एक्स की घात बच्चों कितनी है, दो, जिसमें चर की पावर दो होता है उसे हम द्विघात बहुपद कहते हैं। तो कह सकते हैं ये मेरे पास जो समीकरण है ये कौन सा है, द्विघात बहुपद समीकरण है। ठीक है, ये द्विघात बहुपद समीकरण है। तो इस तरीके से इस प्रश्न को आप आसानी से लगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद ही आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर जरूर करना। धन्यवाद।